आज मैं फिर आपके सामने CTET, टेट, बी और अन्य संबंधी परीक्षाओं संबंधित कुछ प्रश्नों को लेकर के आपके सामने आया हूँ। लेकिन पहले हम पिछले प्रश्नों को अध्ययन करेंगे। जैसे दीन बंधु किसको कहा जाता है? मैंने पूछा था पिछले वीडियो में कि दीन बंधु का किसको कहा जाता है, भारत का बिस्मार्क किसको कहा जाता है। तो सब लोग याद रख लें कि दीन बंधु जो है वो सी एफ एंड्रयूज को कहा जाता है और भारत का बिस्मार्क या चाणक्य जो है वो सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। यह प्रश्न दिया हुआ है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। नेहरू रिपोर्ट किसकी अध्यक्षता में कमेटी द्वारा तैयार किया गया और इसका विषय क्या था? ऑप्शन हमारे दिए हुए हैं मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू, ब्रिटिश साम्राज्य के साथ भारत का रिश्ता, जवाहरलाल नेहरू भारत के स्थानीय स्वशासन, मोतीलाल नेहरू भारत के संवैधानिक व्यवस्थाएं, जवाहरलाल नेहरू भारत के संवैधानिक व्यवस्थाएं। ये चार ऑप्शन। तो इन चारों ऑप्शन में हमारा सही ऑप्शन होगा तीसरा ऑप्शन, मतलब कि मोतीलाल नेहरू उसके अध्यक्ष थे तथा भारत के संवैधानिक व्यवस्थाओं के बारे में ये रिपोर्ट तैयार की गई थी। ठीक है, तो अब कुछ प्रश्न इससे बनते हैं जिसको हम देख लेते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, नेहरू रिपोर्ट क्या थी? तो नेहरू रिपोर्ट जो है वो भारत के लिए प्रतिपादित नए अधिराज्य के संविधान की रूपरेखा को दिखाया गया था। भारत के लिए प्रतिपादित नए अधिराज्य के संविधान की रूपरेखा को बताया गया था। मोतीलाल नेहरू रिपोर्ट समिति का गठन किसने किया? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दो क्वेश्चन यहाँ हैं। जो पहला है, नेहरू रिपोर्ट समिति का गठन किसने किया? तो याद रखिएगा सभी लोग कि मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू। अगर वहीं पूछ दे कि इस समिति का सचिव कौन था तो वहां पर हमारा जवाब मोतीलाल नेहरू की जगह जवाहरलाल नेहरू हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू। अगला है प्रश्न कि इसको पारित कब किया गया? तो इसको पारित किया गया था 28 अगस्त 1928 को। 28 अगस्त 1928 को इसको पेश किया गया था। अगला है कि नेहरू रिपोर्ट को कितने भागों में बांटा गया? तो हम सबको याद रखना होगा कि नेहरू रिपोर्ट को तीन भागों में बांटा गया था। पहला था भारत की भावी स्थिति, दूसरा था नागरिकों के मूल अधिकार तथा तीसरा था हिंदू मुस्लिम संबंध सिफारिशें। एक बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रश्न बनता है कि नेहरू रिपोर्ट को और किस नाम से जाना जाता है। ये सब लोग नोट कर लेंगे।
नेहरू रिपोर्ट को भारतीय संविधान का नील पत्र कहा जाता है। भारतीय संविधान का नील पत्र, ठीक है। ये सब क्वेश्चंस कहीं भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप सभी इसको नोट कर लें। अगले प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम में मतदान की उम्र 21 से घटा करके 18 साल कर दी गई? हमारे ऑप्शंस दिए हुए हैं उन्नीस सौ बानवे तिहत्तरवां संविधान संशोधन, 2002 छियासीवां संविधान संशोधन, उन्नीस सौ तिरानवे चौहत्तरवां संविधान संशोधन और चौथा ऑप्शन है उन्नीस सौ अट्ठासी इकसठवां संविधान संशोधन। तो पहले अब संविधान संशोधनों के बारे में जान लें कि किस विषय में ये हुए। जैसे उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, किस मामले में? वो हुआ था पंचायती राज व्यवस्था के बारे में संशोधन किया गया था। इसी में है चौहत्तरवां संविधान संशोधन सन उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। इसका मुख्य लक्ष्य था शहरी स्थानीय स्वशासन से निपटना, मतलब शहरी स्थानीय स्वशासन से संबंधित था। अगला है छियासीवां संविधान संशोधन। छियासी छियासीवां संविधान संशोधन सबको पता होगा 2001 में हुआ। 21 ए में राइट टू एजुकेशन जोड़ा गया था। 21 ए के अकॉर्डिंग राइट टू एजुकेशन जो जोड़ा गया उसमें 6 से 14 साल के बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने की बात कही गई। यानी कि हमारा ये चौथा वाला ऑप्शन जो होगा वो सही होगा, यानी कि 1988 का इकसठवां संविधान संशोधन जो है उसमें मतदान की उम्र 21 साल से घटाकर 18 साल कर दी गई है। और एक और सूचना मैं आपको देना चाहूँगा इसके बारे में कि इस समय लड़कियों की शादी की उम्र जो है वो कुछ बढ़ा दी गई है और आपको बताना है कि कितनी बढ़ करके हुई है। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा संघ सूची के तहत कोई विषय नहीं है? मतलब कौन सा इसमें से संघ सूची के अंतर्गत नहीं आता है? तो हमारा ऑप्शन दिया हुआ है सार्वजनिक स्वास्थ्य, परमाणु ऊर्जा, विदेश मामले और युद्ध एवं शांति। तो इससे पहले इनको समझने से पहले हमको कुछ बातों को जान लेना चाहिए कि हमारे पूरे कार्य जो है वो तीन सूचियों में बांट दिए गए। पहला था संघ सूची, दूसरा था राज्य सूची, तीसरा था समवर्ती सूची। संघ सूची मतलब यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट को जो काम दिए गए हैं। दूसरा है राज्य सूची, राज्य सूची यानी जो राज्य को काम दिए गए हैं। और तीसरा है समवर्ती सूची यानी राज्य और राज्य और केंद्र सरकार दोनों मिलकर उस काम को करती हैं, उसे हम समवर्ती सूची के नाम से जानते हैं। तो हमारा परमाणु ऊर्जा एकदम बहुत ही आसान है कि ये जो होगा वो संघ सूची का है। विदेश मामले ये भी संघ सूची का है। तीसरा युद्ध और शांति ये भी संघ सूची का है। केवल सार्वजनिक स्वास्थ्य जो है ये संघ सूची का नहीं है, समवर्ती सूची का एक अंश है। ठीक है, अब कुछ और महत्वपूर्ण जान लेते हैं। संघ सूची की वर्तमान समय में कितने विषय हैं? संघ सूची में वर्तमान समय में कितने विषय हैं? तो वर्तमान समय में सौ विषय हैं। कई लोगों का आंसर होगा संतानवे विषय, लेकिन आपको याद रखना है कि शुरू में संतानवे था, लेकिन अब बढ़ करके ये सौ हो गया है, यानी तीन और विषय इसमें जोड़ दिए गए हैं। ठीक है, संविधान लागू होने के समय राज्य सूची में कुल कितने विषय थे? तो संविधान लागू होने के समय कुल छाछठ विषय थे राज्य सूची में, और वर्तमान समय में उनसठ विषय हैं, यानी कि सात विषयों को घटा दिया गया है। अब आते हैं समवर्ती सूची में। समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? तो समवर्ती सूची में पहले जो थे वो सैंतालीस विषय थे, अब ये बढ़ करके बावन विषय हो गए हैं। पहले संविधान जब बना तब सैंतालीस विषयों को समवर्ती सूची में रखा गया था, लेकिन अब बावन विषयों को समवर्ती सूची में रखा जा रहा है। अगला प्रश्न है हमारा, बारिश की छायाएं तब बनाती हैं जब हवाएं नमी की नमी को ऊपर उठने से तेजी से बढ़ती हैं। जहां हवा ठंडी होती है और बारिश या बर्फ के रूप में अपने नमी के वेग से नीचे गिराने के लिए संघनित होती है। इसमें से कौन सा छाया प्रभाव नहीं बनाती है? तो एक आसान सा है, जो हवाई द्वीप है वो भी छाया प्रभाव बनाता है। ठीक है, दूसरा हमारा ऑप्शन है कैलिफोर्निया की डेथ वैली, ये भी छाया प्रभाव बनाएगी और ये जो तटीय रेखा है ये नहीं बनाएगी। और हिमालय तो हंड्रेड परसेंट छाया प्रभाव बनाता है, बर्फ जम जाती है, सबको पता होगा। तो हमारा ये ऑप्शन कौन सा, तीसरा वाला सही हुआ। भूमध्य सागर के तटीय क्षेत्र कभी भी छाया प्रभाव नहीं बनाते हैं। अगले प्रश्न पर जाते हैं, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2019 में भारत की रैंकिंग क्या थी? तो इससे पहले इसमें ऑप्शन देख लेते हैं, अंठानवेवीं रैंकिंग है, एक सौ दसवीं रैंकिंग है, एक सौ दो रैंकिंग है या अड़सठवीं रैंकिंग है। तो हमारा इसमें थर्ड ऑप्शन सही होगा, एक सौ दोवीं रैंकिंग है। हमको ये पता होना चाहिए कि हमारा हंगर इंडेक्स में हमारा जो स्तर है बहुत तेज़ी से नीचे की ओर गिर रहा है और एशिया में सबसे निम्न स्तर पर हमें माना गया है।
अब एक और चीज़ जान लेते हैं कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स किस संस्था ने, किन संस्था द्वारा जारी किया जाता है और सबसे पहली बार इसको किस, कब जारी किया गया था। तो इसको international food policy research institute द्वारा जारी किया जाता है। किसके द्वारा जारी किया जाता है? International food policy research institute के द्वारा जारी किया जाता है और पहली बार इसको 2006 में जारी किया गया था, मतलब 2006 से ये चल रहा है। एक और प्रश्न आता है कि इसमें कितने देशों को सम्मिलित किया गया, तो इसमें 117 देशों को 2019 में सम्मिलित किया गया था। उनके अकॉर्डिंग हमारी जो सूची है वो बनाई गई थी। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो अब विचार करना है तो पहले उन्हें पढ़ना जरूरी है, पढ़ लेते हैं। आईसीआईसीआई बैंक ने मुफ्त स्वास्थ्य बीमा के साथ एक फिक्स्ड डिपॉजिट पेश किया है, मतलब स्वास्थ्य बीमा के साथ एक फिक्स्ड डिपॉजिट पेश किया है, ये तो सही है हमारा। दूसरा है, यह पेश, यह पेशकश उद्योग में पहली बार की गई है और महत्वपूर्ण बीमारी कवर के संरक्षण के साथ एक निश्चित जमा की सुरक्षा और वृद्धि का लाभ प्रदान करती है, जो जरूरत पड़ने पर वृत्ति, वित्तीय मदद प्रदान करेगी। तो इसमें से कौन सा सही है? तो अब मैंने तो बता दिया कि पहला सही है और दूसरा भी सही है, क्योंकि अगर ध्यान से पढ़ा जाए तो वो एक सुरक्षा प्रदान करती है। तो यहाँ ऑप्शन है हमारे केवल एक, केवल दो, एक या दो, या एक या दो दोनों, या फिर दोनों कथन असत्य हैं। तो हमारा ऑप्शन थर्ड वाला सही होगा, यानी हमारे दोनों कथन क्या हैं, सही हैं। अगला प्रश्न है, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने वाईएसआर रुइतु भरोसा पीएम किसान योजना शुरू की। दूसरा कथन इसी में दिया हुआ है। योजना के तहत राज्य सरकार में किसानों को चौदह हजार पाँच सौ रुपये की इनपुट सब्सिडी देगी। तो इनमें से हमको बताना है कौन सा सही है और कौन सा गलत है, या दोनों सही हैं। तो केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, पहला व दूसरा दोनों सही है, या दोनों कथन असत्य हैं। तो हमको ये बात जान जानी चाहिए कि इसमें जो पहला कथन है वो सही है, क्योंकि गवर्नमेंट ने, जो आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने है, उसने वाईएसआर रैतु भरोसा पीएम किसान योजना शुरू की है। अब एक प्रश्न इससे बनता है कि ये जो किसान योजना है वो कब शुरू हुई? ठीक है, कब शुरू हुई, सबके दिमाग में आ रहा है ये। तो ये जो है 11 अक्टूबर 2019 को शुरू हुई, सॉरी 15 अक्टूबर 2019 को शुरू की गई। 15 अक्टूबर 2019 को ये योजना शुरू की गई।
ठीक है, अगले प्रश्न पर हम जाते हैं। आवास और शहरी मामलों में राज्य मंत्री श्री हरदीप एस पुरी द्वारा सरकारी कॉलोनियों में पर्यावरण संरक्षण के लिए शुरू किए गए मोबाइल ऐप का नाम क्या है? हमारे ऑप्शंस हैं एम हरियाली, एम पर्यावरण, एम वानीकरण, एम वन रोपण। तो इसका हमारा आंसर होगा एम हरियाली, जिसको 11 अक्टूबर, अभी तक पिछला वाला मैंने बताया था जो पीएम योजना, पीएम किसान योजना थी वो 15 अक्टूबर सन 2019 को, और ये जो एम हरियाली योजना है वो 11 अक्टूबर सन 2019 को लागू की गई थी। अगला प्रश्न है हमारा, how to avoid a climate disaster, the solution we have and the breakthrough we need, ये पुस्तक किसने लिखी है जिसका विमोचन जून 2020 में किया जाना है? तो इसमें ऑप्शन हमारे दिए हुए हैं Melinda Gates, Bill Gates, Vladimir Putin और वॉरेन बफे। तो हमारा सही ऑप्शन होगा बिल गेट्स की ये पुस्तक है। अभी मैं कुछ पुस्तकों के बारे में भी बताऊंगा जो इस साल लिखी गई। अगला है क्वेश्चन, वर्ष 2019 का अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार जिसको सेवेरी स्वेरिगेस रिस्क बैंक पुरस्कार के नाम से जाना गया, किन दो किन तीन अर्थशास्त्रियों को प्रदान किया गया? हमारे ऑप्शन दिए हुए हैं अभिजीत बनर्जी, एस्थर ड्यूफ्लो व माइकल क्रेमर। अगला है अभिजीत बनर्जी, डेनियल कॉन्हेमैन व Esther Duflo. Abhijit Banerjee, Michael Kremer व डैनियल कॉन्हेमैन। अगला हमारा ऑप्शन है अभिजीत बनर्जी, एलिनोर ऑस्ट्रोम व रिचर्ड थ्रेलर। तो हमारा इसमें पहला वाला ऑप्शन जो है वो सही होगा, यानी कि अभिजीत बनर्जी, एस्थर ड्यूफ्लो व माइकल क्रेमर। आपको ये पता होना चाहिए कि अभिजीत बनर्जी और एस्थर ड्यूफ्लो ये दोनों पति पत्नी हैं। ये बहुत ही आश्चर्य की बात है कि एक साथ किसी पति पत्नी को ये अवार्ड दिया गया हो। कुछ जैसे जो अवार्ड दिए गए, नोबेल पुरस्कार जो दिए गए हैं उनकी लिस्ट है, उनके बारे में देख लेते हैं। देखिए किन किन क्षेत्रों में दिया गया है। चिकित्सा के क्षेत्र में, भौतिकी के क्षेत्र में, रसायन के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, शांति के क्षेत्र में और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया गया है। अब किनको किनको मिला, जैसे चिकित्सा में आप सभी इसको नोट कर सकते हैं। चिकित्सा के क्षेत्र में मिला तीन लोगों को, William G Kaelin junior, Gregg Semenza और सर पीटर जे रेटाक्लिफ को। भौतिक विज्ञान में मिला जेम्स पीबल्स को, मिशेल मेयर को, एडियर क्लेलोज को, रसायन विज्ञान में मिला जॉन गुड इनफ को, एस एम स्टैनली विंथगम को, अकीरा योशिना को। साहित्य में मिला पीटर हैंडके को। एक बात और, शांति पुरस्कार जो है, सॉरी, साहित्य का पुरस्कार जो है वो इस साल दो लोगों को दिया गया, लेकिन एक लोग को 2018 के बेसिस पे दिया गया और एक को 2019 के बेसिस पे दिया गया। जो पीटर हैंडके हैं उनको 2019 के बेसिस पर दिया गया था, ठीक है। और 2018 के बेसिस पे दिया गया है, सॉरी 2018 के बेसिस पर दिया गया ओल्गा टोकाचुर्क को। आप लोग नाम नोट कर लें, ओल्गा टोकाचुर्क। और हमको ये बात याद रखनी पड़ेगी कि 2018 में साहित्य के लिए कोई पुरस्कार, साहित्य के लिए कोई नोबेल पुरस्कार जो है वो प्रदान नहीं किया गया था, जिसकी वजह से ओल्गा टोकाचुर्क को 2018 का पुरस्कार 2019 में प्रदान किया गया। शांति पुरस्कार जो कि अबी अहमद अली को प्रदान किया गया, जो कि इथोपिया के प्रधानमंत्री हैं। तो ये पूछा जा सकता है किस देश के प्रधानमंत्री को शांति पुरस्कार मिला है, तो हम सबको याद होना चाहिए इथोपिया। इथोपिया के प्रधानमंत्री हैं जिन्हें शांति पुरस्कार मिला। और अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र तो अभी हमने पढ़ा कि अर्थशास्त्र में तीन लोगों को मिला, अभिजीत बैनर्जी, एस्थर डफ्लो और माइकल क्रेमर को मिला है। मैंने अभी बताया कि अभिजीत बैनर्जी और एस्थर डफ्लो, डुफ्लो जो हैं वो पति पत्नी हैं, ठीक है। अब कुछ और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट अभिजीत बैनर्जी के बारे में बताते हैं। जैसा कि दिया हुआ है कि अभिजीत बैनर्जी जो हैं वो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर भी हैं। कहाँ के? मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर भी हैं। उसके साथ साथ Abdul Latif Jameel poverty action lab के को फाउंडर भी हैं। तो ये पूछ सकता है कि अभिजीत बैनर्जी जो कि नोबेल पुरस्कार पा चुके हैं किस एक टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट के इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं, तो हमारा आंसर होगा Massachusetts Massachusetts institute of technology. और ये भी पूछ सकता है कि वो किसके फाउंडर हैं, किसके को फाउंडर हैं, किस किस लैब के को फाउंडर हैं। तो याद रखना होगा Abdul Latif Jameel poverty action lab के वो को फाउंडर हैं।
ठीक है, तो अब एक और क्वेश्चन उठता है कि अब्दुल लतीफ़ जमील पावर्टी के एक्शन लैब की शुरुआत कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो है वो जून 2003 में कर दी। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं कुछ पुस्तकों के नाम बताऊंगा और उनके लेखकों के बारे में जो इस साल पब्लिश हो रही हैं। सो ऑल इज़ पीस, यह किसकी पुस्तक है? तो यह पुस्तक के, की लेखिका हैं वंदना सिंह लाल। दूसरा है let me say it now, let me say it now किसकी पुस्तक है? राकेश मारिया की। तीसरी पुस्तक दिया हुआ है back stage the story behind India's high growth years, ये जो है मोंटेक सिंह आलूवालिया की पुस्तक का नाम है। अगला है प्रश्न, India unlimited reclaiming the last glory, ये किसकी पुस्तक है? तो ये पुस्तक है अरविंद पनगड़िया की। अगला है रिचुअल, रिचुअल किसकी पुस्तक है? उत्तरण दास गुप्ता की। अगला प्रश्न है shuttling to the top the story of the PV Sindhu, shuttling to the top the story of the PV Sindhu, यह पुस्तक है वी कृष्णा स्वामी की। अगला है और ये लास्ट है मेरा, ordinary people extraordinary teachers the hero of the real life, ये एस गिरधर की पुस्तक है। और मुझे ये उम्मीद है कि आज के क्वेश्चंस कहीं ना कहीं प्रश्न पत्र में आगे आने वाले प्रश्नों में ज़रूर पूछे जाएंगे, इसलिए इसे अच्छे से पढ़ लें और ऐसे ही प्रश्नों को और पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबा दें।